Good morning friends. Friends welcome back to my session. So आज हम फिर वापस मिल रहे हैं कुछ ज़रूरी टॉपिक्स को डिस्कस करने के लिए। आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसा टॉपिक जो कि हम सबकी ज़िंदगी के साथ जुड़ा हुआ है। वो टॉपिक है फ्रेंड्स Banking का। अब banks हैं क्या? हम सब लोग बैंकों के साथ जुड़े रहते हैं, हम अपने अकाउंट्स खोलते हैं, लोन्स लेते हैं, बट Bank है क्या और कैसे काम करते हैं? So friend, banking is defined under the Banking Regulation Act of 1949. 1949 में गवर्नमेंट एक एक्ट लाई थी जिसका नाम था Banking रेगुलेशन एक्ट, जहाँ पर Banking को डिफाइन किया जाता है। तो दोस्तों अगर हम इसे सरल भाषा में समझें तो Bank एक ऐसा इंटरमीडिएरी है जो सेवर ऑफ फंड्स और यूजर ऑफ फंड्स के बीच में रहता है। तो सेवर ऑफ फंड्स मतलब वो लोग जिनके पास पैसा अपनी आवश्यकता से अधिक है, वो लोग पैसा बचाते हैं और उसके ऊपर इंटरेस्ट अर्न करते हैं। यूजर ऑफ फंड्स वो रहते हैं जो कि पैसा लोन लेते हैं और आगे कुछ काम के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो Bank एक, अगर हम एक इंसान के जैसे समझे तो जिसके दो हाथ होते हैं, एक हाथ पे क्या करता है कि लोगों से पैसा लेता है एट लो इंटरेस्ट रेट। आपने सेविंग अकाउंट खुलवाया, आपको 3.5 परसेंट या 4 परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आपने करंट अकाउंट खुलवाया तो आपको 0 परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। आपने एफडी कराई तो छः, साढ़े छः, सात परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। तो कम पैसे पे, कम इंटरेस्ट पे जो है आपसे पैसा उठाता है। और इस पैसे का क्या किया जाता है? इस पैसे से लोन दिए जाते हैं। होम लोन जो है जनरली सात, साढ़े सात परसेंट के आसपास रहता है पर एनम में। व्हीकल लोन है या पर्सनल लोन है जो आप लोग लेते हैं, ये दस से बारह परसेंट पर एनम, चौदह, सोलह परसेंट तक जाते हैं। और आप अगर क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो वो thirty two percent, thirty six percent, forty two percent तक चले जाते हैं पर एनम में। तो इसके बीच में जो Bank पैसा कमाता है, ये Bank का प्रॉफिट होता है। इसे Bank का इंटरेस्ट इनकम या इंटरेस्ट मार्जिन कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये है एक Bank जो कि एक हाथ पे पैसा उठाता है लो इंटरेस्ट रेट्स पे और दूसरे हाथ पे लोन देता है हाई इंटरेस्ट रेट्स पे। इस तरह से ये हमारी सर्विस करता है। इस तरह से ये एक बड़ा important काम करता है, एक देश सेवा है बेसिकली। तो इस तरह से आप Bank के साथ जुड़े रहते हैं। ये Bank का जो प्रॉफिट है इसे Bank की नेट इनकम या Bank का प्रॉफिट या Bank का नेट इंटरेस्ट मार्जिन कहा जाता है।
इसके अलावा भी Bank बहुत सारी ज़रूरी सर्विसेज देता है। आप लोग जो है Bank जाते हैं तो म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस खरीद सकते हैं। आप लोग लॉकर्स लेते हैं, जनरली लोग लॉकर्स का यूज़ करते हैं। इसी तरह से Bank जो फॉरेन एक्सचेंज है वो उसकी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। जो बिजनेसमैन है जिनका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम है उनको लेटर ऑफ क्रेडिट और दूसरी फैसिलिटीज़ देते हैं। तो ये सब चीज़ों के लिए Bank कुछ चार्जेस लेते हैं जिसे फ़ी एंड कमीशन इनकम बोला जाता है। तो ये दोस्तों है Bank का नॉन इंटरेस्ट इनकम। तो Bank दो तरीके से पैसा कमाते हैं, एक इंटरेस्ट मार्जिन से और दूसरा बाकी सर्विस से जो जिसे वो ऑफर करते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, और कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.